प्यारे दोस्तों नमस्कार, आपका TGT pgt art gallery उन्नीस सौ चौवन में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ते हैं चित्रकला के टोटल 49 क्वेश्चन जो टेस्ट सीरीज के रूप में है। यहाँ पर आप आइए, पेन और कॉपी लीजिए, मेरे साथ अपने क्वेश्चन को मिलाइए, देखिए कि कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, कला किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन नंबर वन संस्कृत, टू सरबी अरबी, थ्री हिंदी, फोर अंग्रेजी। इनमें से किस भाषा का शब्द है ये आप टिक कर लीजिए। इसका उत्तर होता है संस्कृत भाषा का। अगला क्वेश्चन है, कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस शताब्दी में हुआ? कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस शताब्दी में हुआ? तो ऑप्शन नंबर वन चौदहवीं शताब्दी, टू तेरहवीं शताब्दी या थ्री पंद्रहवीं शताब्दी। तो इसका उत्तर नंबर टू सही होता है, मतलब दूसरा तेरहवीं शताब्दी में कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था। अगला आता है क्वेश्चन नंबर तीन, ललित कला मुख्य रूप से कितने प्रकार की है? ललित कला मुख्य रूप से कितने प्रकार की है? तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट है छः प्रकार की, पाँच प्रकार की, सात प्रकार की या चार प्रकार की। तो ललित कलाएं जो होती हैं वो मुख्य रूप से पाँच पाँच प्रकार की होती हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर टू सही है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर चार, शुक्र नीतिसार में कितनी प्रकार की कलाओं का प्रयोग है या वर्णन है? तो पहला ऑप्शन है बहत्तर प्रकार या दूसरा पैंसठ प्रकार या तीसरा चौंसठ प्रकार। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होता है, इसमें चौंसठ प्रकार की कलाओं का वर्णन है। क्वेश्चन नंबर पाँच, त्रिआयामी कला है। त्रिआयामी कला है तो कौन सी है? चित्रकला या काव्य कला या मूर्तिकला। तो इसका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड मूर्तिकला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच छः है, कादम्बरी में कितनी प्रकार की कलाओं का प्रयोग है? तो इसमें चौंसठ चौवन प्रकार या चौंसठ प्रकार या चौहत्तर प्रकार। तो इसका ऑप्शन नंबर टू सही होता है, इसमें चौंसठ प्रकार की कलाओं का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है सात नंबर, प्रबंध कोश में कितनी कलाओं का प्रयोग है? तो प्रबंध कोश में कितनी कलाओं का प्रयोग है? चौहत्तर प्रकार या पचहत्तर प्रकार या बहत्तर प्रकार। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होता है, बहत्तर प्रकार।
अगला है क्वेश्चन नंबर आठ, राक्षस को कितने ताल का माना गया है? बारह ताल, सोलह ताल या पंद्रह ताल? तो इसमें टोटल इनको सोलह ताल का माना गया है, राक्षस को सोलह ताल का माना गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, चित्र में प्राण आता है तो किससे आता है? रंग से या लय से या रेखा से या ये सभी? तो इसका उत्तर सही होता है क्वेश्चन दो, लय से चित्र में प्राण आता है। क्वेश्चन नंबर दस, चित चित्रण के धरातल में कितने आयाम होते हैं? तो तीन या चार या दो या पाँच। तो चित्रण के धरातल में टोटल दो आयाम होते हैं, इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चित्र में रेखा आकृति को रूप देती है या प्रवाह पैदा करती है या चित्र को उभारती है या ये सभी? तो ये यहाँ पर तीनों सही हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका फोर सही होगा, ये सभी। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह में है आकृति से स्पष्ट, आकृति से स्पष्ट होता है, क्या होता है? भाव, रूप, लय या ये सभी। तो आकृति से स्पष्ट होता है भाव भी, रूप भी, लय भी, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर फोर सही होगा, ये सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रवाही रेखाएं दर्शाती हैं तो क्या दर्शाती हैं? शांति, गति या स्थिरता। तो प्रवाही रेखाएं दर्शाती हैं ऑप्शन नंबर टू गति। क्वेश्चन नंबर चौदह, एक पुंजीय रेखाएं दर्शाती हैं तो क्या दर्शाती हैं? नाटकीयता, संघर्ष, प्रसार या शिथिलता। तो नाटकीय जो रेखाएं होती हैं वो प्रसार को दर्शाती हैं, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पदार्थ की मुख्य रंगत है तो क्या है? पीली, लाल या नीली या ये सभी। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर सही होता है, ये सभी। क्वेश्चन नंबर सोलह, ओस्टवाल्ड आदर्श वृत्त में रंगतें हैं तो कितनी हैं? अट्ठारह या चौबीस या बाईस या बत्तीस। तो ओस्टवाल्ड आदर्श वृत्त में टोटल चौबीस रंगतें होती हैं, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू सही होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, रूप का वर्गीकरण कितने भागों में हुआ है? रूप का वर्गीकरण कितने भागों में हुआ है? तो आठ, तीन, चार या पाँच या दो। तो रूप का वर्गीकरण दो भागों में हुआ है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर फाइव सही होगा।
क्वेश्चन पॉइंट नंबर अठारह, रूप का सर्वप्रथम परिचय होता है तो आत्मा से, हृदय से या आँखों से? तो रूप का सर्वप्रथम परिचय जो है वो आँखों से होता है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। पॉइंट नंबर उन्नीस, इनमें से शीत वर्ण हैं नारंगी, पीला, हरा या लाल। शीत मतलब ठंडा, तो ठंडा रंग इसमें कौन सा है? हरा है, तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होता है। पॉइंट नंबर बीस, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सात, आठ, नौ या दस। तो इंद्रधनुष में टोटल कितने रंग होते हैं? सात। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही है? फर्स्ट। अगला आता है, कला के कितने भेद होते हैं? छः, सात, आठ या नौ। तो कला के टोटल छः भेद होते हैं, तो इसलिए ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट सही होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, कला के कितने अंग होते हैं? तो कला के कितने अंग होते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट नौ या आठ या सात या छः। तो कला के टोटल छः अंग होते हैं। अगला क्वेश्चन है, वस्तु का ब्यौरा प्रकट करता है रूप, भाव या प्रमाण। पॉइंट नंबर तेईस को देखना, वस्तु का ब्यौरा प्रकट करता है तो क्या प्रकट करता है? रूप, भाव या प्रमाण। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही है, प्रमाण। क्वेश्चन नंबर चौबीस, करुण रस का स्थायी भाव है तो क्या है? शोक, क्रोध या भय। तो करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, वीर रस का स्थायी भाव होता है तो क्या होता है? भय, उत्साह या शोक। तो वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है, या इसका ऑप्शन नंबर टू सही है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, रति जिसका रंग श्याम या काला है, इसके रस का क्या नाम है? तो क्या नाम है? वीर, करुण या श्रृंगार। तो इसका रस होता है श्रृंगार। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, सफ़ेद रंग से किस रंग की अनुभूति होती है? तो सफ़ेद रंग से शांति, भयानक या करुण। तो किसकी होती है? सफ़ेद रंग से शांत, शांति का आभास होता है। अगला क्वेश्चन है, कुमार को कितने तालों में बांटा गया है? तो कुमार को दस, आठ, बारह या सोलह कितने तालों में बांटा गया है? तो कुमार को टोटल दस नहीं आठ तालों में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर पॉइंट नंबर तीस, किस रंग की कंपन गति सबसे ज़्यादा होती है? तो हरा, लाल या बैंगनी। तो बैंगनी रंग की कंपन गति सबसे ज़्यादा होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। अगला है क्वेश्चन, किस रंग की कंपन गति सबसे ज़्यादा होती है? तो बैंगनी की होती है। और सबसे कम की बात पूछता है तो लाल रंग की जो कंपन गति है वो सबसे कम होती है। अगला है, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा रंग होता है? तो लाल, पीला या नीला। तो सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा रंग होता है? जब आप लोग सूत्र को पढ़ते हैं विबग्योर या वैनी आह पीनाला, तो लास्ट में जो होता है आर आता है, मतलब ला आता है, तो ला से क्या रंग बनता है? लाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है बत्तीस, पॉइंट नंबर बत्तीस, कौन सा रंग प्रेम को संबोधित करता है? तो लाल, पीला, नीला। इनमें से कौन सा प्रेम को संबोधित करता है? तो लाल रंग जो है वो प्रेम को संबोधित करता है। अगला क्वेश्चन आता है, कौन सा रंग ज्ञान प्रकट करता है? ज्ञान को संबोधित करता है, तो कौन सा रंग है जो ज्ञान को प्रकट करता है या संबोधित करता है? तो है आपका नारंगी रंग। नारंगी रंग जो है ज्ञान को प्रकट करता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, कौन सा रंग तेज प्रकट करता है? इसको आप लोग मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताओगे कि कौन से रंग से तेज प्रकट होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन पॉइंट नंबर पैंतीस, कौन से रंग से, कौन से रंग से शोक का आभास होता है? तो पीला, काला या हरा। इसमें काला रंग जो है वो शोक का आभास कराता है। अगला है पॉइंट नंबर छत्तीस, भरत मुनि के अनुसार रस होते हैं, तो कितने होते हैं? सात, नौ, आठ या दस। तो भरत मुनि के अनुसार जो रस होते हैं वो टोटल आठ होते हैं, मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, जल रंग चित्रण का आरंभ किस शताब्दी में प्रारंभ हुआ? जल रंग चित्रण का आरंभ किस शताब्दी में प्रारंभ हुआ? उन्नीसवीं, सत्रहवीं, सोलहवीं या अठारहवीं? तो जल रंग का प्रारंभ अठारहवीं शताब्दी में से ही हुआ, इसलिए यहाँ पर question number question number thirty seven का फोर सही होगा। थर्टी नाइन थर्टी नाइन का क्या है? जल रंग के पितामह कहे जाते हैं, इनको आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। Question number thirty nine, colour plate में जिस स्थान पर तेल रखा जाता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? कप, डीपर या कटोरी। तो इसको डीपर के नाम से जाना जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर टू सही होता है। अगला क्वेश्चन है चालीस, पॉइंट नंबर चालीस, वर्ण चक्र में स्थित आमने सामने के रंग कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? समीपस्थ रंग या विरोधी रंग या एकाकी रंग वर्ण। तो क्या कहलाते हैं? ये विरोधी रंग कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, दर्शक को घन के कितने भाग दिखाई देते हैं? तीन, चार, पाँच या छः? तो दर्शक को घन के टोटल तीन, तीन तल दिखाई देते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, मतलब पहला। अगला आता है फोर्टी टू में, पॉइंट नंबर फोर्टी टू, क्षैतिज रेखाएं किस प्रकार का भाव उत्पन्न करती हैं? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट व्याकुलता, शांत, शोक या गतिमय। तो क्षैतिज रेखाएं जो हैं वो शांत भाव उत्पन्न करती हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर टू सही होगा, मतलब शांत। अगला है फोर्टी थ्री, नाटकीयता, शिथिलता, कर्णवत रेखाएं प्रदर्शित करती हैं, तो क्या करती हैं? नाटकीयता, शिथिलता, बेचैनी या शांति। तो कर्णवत रेखाओं से बेचैनी प्रकट होती है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। अगला है फोर्टी फोर, चित्रकला में किसका महत्व है? तो कलाकार की अनुभव से परिपूर्ण चित्रण का या प्रकृति चित्रण का। तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, पहला, कलाकार की अनुभूति से परिपूर्ण चित्रण। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, आँख में तंतु रंग का अनुभव करते हैं उसका क्या नाम है? तो रेटिना, प्यूपिल या रोड्स व कोन्स। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होता है, रोड्स व कोन्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, रंग के हल्के व गहरेपन को क्या कहा जाता है? तो मान, तान, पोत या सघनता। तो इसका ऑप्शन नंबर टू सही है, मतलब तान के नाम से जाना जाता है।
फोर्टी सेवन, विष्णु धर्मोत्तर पुराण में अंतराल को क्या कहा जाता है? स्थान, क्षेत्र, कला या स्थान निरूपण। तो क्या कहा जाता है विष्णु धर्म धर्मोत्तर पुराण में अंतराल को? स्थान निरूपण। अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट, कौन सा तत्व षडंग नहीं है? भाव भी षडंग का अंग है, लवण भी है और प्रमाण भी है, लेकिन संतुलन जो है वो षडंग का अंग नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट सही होता है। कौन सी कला रूपप्रद नहीं है? चित्रकला, मूर्तिकला या संगीत कला? तो इसमें संगीत कला जो है रूपप्रद नहीं है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होता है। चलिए अब आप लोग अपने आंसर मतलब कितने क्वेश्चन आपके सही हुए कमेंट बॉक्स में लिखकर कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।